नमस्कार दोस्तों, Mechanical Gyaan यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस शॉर्ट वीडियो में हम देखेंगे कि h beam और I beam में क्या फर्क होता है। तो सबसे पहला फर्क है इसकी सेक्शनल व्यू का, यानी हम इसकी शेप को देख के इसकी पहचान कर सकते हैं। जो h beam होता है वो अल्फाबेट एच की तरह दिखता है और जो I beam होता है वो अल्फाबेट आई की तरह दिखता है। तो सबसे पहला फर्क इसका ये है। दूसरा फर्क जो है, जो h beam होते हैं वो I beam से ज्यादा वेट में हैवी होते हैं। तो अगर आप एक मीटर h beam लेंगे और एक मीटर I beam लेंगे तो जो h beam होगा उसका जो वेट होगा वो उससे ज्यादा होगा। और जो h beam होता है उसका यूज हैवी स्ट्रक्चर के लिए किया जाता है और जो I beam होता है उसका यूज लाइट स्ट्रक्चर के लिए किया जाता है। और इसमें जो थर्ड डिफरेंस है वो है इसके एज का। जैसा कि आप इस picture में देख रहे हैं, जो h beam होता है उसका जो एज होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट रहता है और जो I beam होता है उसका ये जो एज होता है वो टेपर रहता है। फोर्थ डिफरेंस है इनमें, जो h beam होता है इसका जो वेब होता है, ये जो बीच में सेंटर में जो वॉल है इसको वेब बोला जाता है, इसकी जो थिकनेस होती है वो I beam से हमेशा ज्यादा होती है। और एक इसका इनमें जो डिफरेंस है, h beam और जो I beam के जो साइज होते हैं, h beam का जो साइज होता है वो होता है दो सौ इंटू दो सौ, ढाई सौ इंटू ढाई सौ, यानी इसकी जो दो, दोनों डायमेंशंस होती हैं वो बिल्कुल सेम होती हैं। और जो I beam होता है उसका जो साइज होता है वो होता है सौ इंटू पचहत्तर, एक सौ पच्चीस इंटू पचहत्तर, यानी इसकी जो दोनों डायमेंशंस हैं वो अलग-अलग होती हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में आपको h beam और I beam में क्या फर्क होता है वो समझ आ गया होगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और ऐसी ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल Mechanical Gyaan को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.